ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारी बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रु सादर जैसी कृष्ण हमारे यूट्यूब चेनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत हैं मैं हूँ आपके साथ आचारी धर्मिंद शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं डेनिक राशीफल या राशीफले 14 दिसंबर 2021 मंगलवार का दिन है अगन मास के शु कामनाय और बढ़ाईया अगर आप गीता जैनती या मोक्षदा एकारशी की कठा का स्रवन करना चाते हैं या फिर एकारशी की अधिक जानकारी प्राप्त करना चाते हैं तो हमारी चैनल पर हमने आपके लिए अन्यू वीडियो प्रस्थुत किये हैं उनको आप जरूर अगर किसी कारण वस उत्तरदिशा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा आवश्यक हो तो गुड़ खा करके यात्रा आरंब कर सकते हैं राहुकाल जो की दो पहर तीन बजे से आरंब हो करके साड़े चार बजे तक रहेगा राहुकाल के दोरान कोई भी शुब या मंगली कार अगरम संपन नहीं करना चाहिए हलाकि राहुकाल करने आप अपने ख्षेत्र के पंचांग अत्वा के लेंडर के अनुसार कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई स्थानों पर माना जाता है और कई स्थानों पर नहीं भी माना जाता है दैनिक ग्रह गोचर के दिह हम बात करें तो ग्रहो के राजा सूर्य देव जो की वरश्चिक राशी में, वहीं चंद्रमा मेस राशी में, मंगल ग्रह वरश्चिक राशी में, बुद्ध ग्रह धनू राशी में, देव ग्रू ब्रहस पती जो की कुम्ब राशी में, शुक्र ग्रह मकर राशी में, शनिदेव मकर बाहू वरशब तथा केतू वरश्चिक रासे में विराजित रहेंगे इस दैनिक ग्रह गोचर के नुसार मेश, मिठोन, सिंग, तुला, मकर और कुम्ब ये छे राशियां सबसे अधिक भागिशाली रेने वाली है दिन इनके लिए लाप प्रसिद्ध होगा धनलाप की सांसा कारिक्षित्र में उन्नती तथा प्रगती के उत्तम अउसर इनको प्राप्त हो सकते हैं तो अब हम आपको मेश से लेकर के मीन सभी बारा राशी वालों का देनिक राशी फिल पताने जा रहे हैं हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अन्त तक जरू देखिएगा और अधि पूर्ण चर्चा होगी रुके हुए अटके हुए काम पूरे होंगे अधिकतर समय मन और अंजन तथा परिवार के साथ मोज मस्ती संबंदी गती विडियो में व्यतीत होगा और उपाई के रूप में मा दुरगा के मंदिर में लाल फल चड़ाना आपके लिए शुपलदा की कोशिश करे इसे आपके अंदर चल रही कई गलत फेमिया सुलच जाएगी धर्म और अध्यात्म के प्रति आपका बड़ता विश्वास भी आपको शांती और मानसिक सुख प्रदान करेगा बच्चों को अपनी पड़ाई में और अधिक ध्यान देने की आउशकता है इस घर से निकलते समय यदि आप सफेद रंग की कोई भी मीठी वस्तू जैसे मिस्री या शकर खाकर के घर से निकलते हैं तो आपका देन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका गुलाबी होगा अब हम बात करते हैं मितुन राशी की घर में रिष्टदारों का या मेहमानों का आगमन होगा तथा आपसे विचारों का आदान प्रदान घर के वाटावरन को खुश्चनुमा बनाएगा अपने महतुपूर्ण काम आप निप्टाने का प्रयास करेंगे युवाओं को आपसी वारता लाप से अपनी किसी समस्या का समाधान मिल जाएगा बच्चों पर कठोर नियंतर न रख करके मित्रवत व्यभार रखे इससे आसानीशे वे अपनी समस्याओं के आपके साथ शेयर कर पाएंगे और उपाई के रूप में हरी सबजी का दान करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक आठ होगा भागिशाली रंग आपका आसमानी होगा अब हम बात करते हैं करकराशी की मनोरंजन और हास परिहास में आपका समय वितित होगा हलका फुलका आराम करने का आउसर भी आपको मिलेगा उर्जा से आप भरपूर महसूस रहेंगे घर की जर्वत संबंदी कारियों में आपकी विस्ता बनी रहेगी बच्चों के साथ उनके क्रिया कलापों में रुची जाहिर करना उनके आत्म इश्वास को और अधिक बढ़ाएगा घर की किसी महत्वपूर्ण वस्तू के खोने या चोरी होने की संभावना है किसी पर इलजाम लगाने से पहले अच्छी प्रकार से परताल अवश्य करे और अपनी वस्तू को सम्हाल कर रखे ओफिस के कुछ कामों को घर पर भी समय आपको देना पड़ सकता है और उपाई के रूप में भगवान गणेश जी के मंदिर में यदि आप लड़ू चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग पीला होगा अब हम बात करते हैं सिंग रासी की पारिवारिक सदस्यों की सुक्स विधाओं का ध्यान रखने के प्रति आपका पूर्ण समर्पन भाव रहेगा किसी सामाजिक गतिविधी में आपका महतुपूर्ण योगदान होने की वजह से आप सम्मानित होंगे कोई आर्थिक प्रेशानी होने से आपके मित्र आपकी मड़ट के लिए ततपर रहेंगे परंतु कभी कभी आपके विचारों में बहुत अधिक वहम वा संक्रिणिता परिवार के लोगों के लिए प्रेशानी का कारण बन सकती है इसलिए अपने व्यवहार व विचारों में लचीलापन बना कर रखना अति आवश्यक होगा और उपाई के रूप में घर से निकलते समय एक लॉंग या फिर इलाईची खाना आपके लिए शुफलदाई सावित होगा आपका भागीशाली अंक तीन होगा, भागीशाली रंग आपका कैसरिया होगा अब हम बात करते हैं कन्या राशी की, किसी समाच से भी संस्था में आपका विशेस योगदान रहेगा जिसकारण आपको मान संबान व यश भी प्राप्ती होगी आपके अपनी व्यक्तिगत काम काफी हद तक सुचारू रूप से संपन होते जाएंगे अटके हुए रुके हुए काम भी आपके पूर्ण हो जाएंगे रुका हुआ पैसा भी आपको अचानक प्राप्त हो सकता है कोई अचानक ऐसी खुशकबरी मिलेगी जिसका बहुत दिनों से इंतजार था उस कारण से परिवार में अच्छी खुशियां व्याप्त होगी और किसी अंजान व्यक्ति के विवाद में बिल्कुल न पड़े क्योंकि उसकी वजह से आपको परिशानिया उत्पन न हो सकती है उपाई के रूप में भगर से निकलते समय यदि आप मिठाई के रूप में कोई भी मीठी वस्तु खा कर निकलते हैं तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भगिशाली अंक आठ होगा भगिशाली रंग आपका नीला होगा अब हम बात करते हैं तुला राशी की आज किसी भी गती विधी में दिल के बजाए दिमाग से काम लेना आपके लिए अधिक फायदेबन साबित होगा निकट संबंधियों के साथ प्रापर्टी को लेकर गंभीर और लाब दायक चर्चा होगी घर में कोई धार्मिक आयोजन संपन हो सकता है काम की अधिक्ता की वजह से स्वभाव में चर्चडापन रहेगा जिसका असर परिवार की विवस्था को खराप कर सकता है अपने स्वभाव को सकारात्मक बनाए रखने के लिए आपको पॉजेटिविटी बहुत आवश्यक होगी तथा सकारात्मक लोगों के साथ चर्चा करेंगे तो निश्टे ही आपके स्वभाव में एक सकारात्मक आपको नजरिया महसूस होगा और उपाई के रूप में भैवान विष्णू जी के मंदिर में कोई भी फल चड़ाना आपके लिए शुप्फलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते हैं वरश्चिक रासी की घर के बड़े भुजुर्गों तथा वरिष्ट व्यक्तियों के साथ कुछ समय आपका वेतित होगा उनके अनुभवों को आत्म साथ करना आपके जीवन को कुछ सकारत्मक पहलियों से अउगत कराएगा बच्चे भी अनुशासित तथा अग्याकारी रहेंगे स्वास्त में हलकी पुल की परिशानी रहने की वज़ह से आपके कुछ काप अधूरे रह सकते हैं परन्तु तनाव को अपने उपर हावी न होने दे पहरिवारिक व्यक्तियों का उचित सहयोग आपको चिंता से मुक्त रखेगा अर्थिक स्थिति में सुधार होगा धनलाब होगा नए काम की आप योजना बनाएंगे तथा जो काम बहुत दिनों से अधूरे या अटके पड़े हैं उनमें भी आपको सुधार महसूस होगा उपाई के रूप में घर से निकलते समय यदि किसी भी गरीब व्यक्ति को दूद का या दहीं का दान आप करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं धनुराशी की राजनेतिक गतिविधियों से जोड़े मित्र आपके लिए महत्वपूर्ण साबित होगे तथा उनके साथ लाबदायक मुद्दों पर विचार विमर्श होगा समय का भरपूर फाइदा उठाए मरोरंजन संबंदी कारियों में आपका समय बेतित होगा अपने व्यक्तिगत कारियों में किसी बहारी व्यक्ति को शामिल न करे कोई आपकी गतिविधियों का नाजाईस फाइदा उठाकर आपको नुकसान पहुँचा सकता है बच्चों की गती विधियों पर तथा उनकी संगत पर आपको नजर रखना बहुत आवश्यक होगा और उपाई के रूप में यदिया भगवान विश्नु जी के मंदिर में कैसर या हल्दी चड़ाएंगे तो आपका डिन शुफलदाई थाबित होगा आपका भगशाली अंकदो होगा भगशाली रंग आपका पीला होगा पूरा सहयोग करना आपको महत्यपुर्ण मुकाम हासिल करवाएगा आपके व्यक्तित्थ हो सामने आपके विरोधी परास्त हो जाएंगे कहीं से कोई ऐसी खुशखबरी मिलेगी जिससे परिवार में खुशियों का माहौल निर्मित होगा कोई भी योजना बनाने या क्रियानवित करने से पहले पुनर विचार करना बहुत आवश्यक होगा और उपाई के रूप में भगवान हनुमान जी के मंदिर में एक नारियल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक पांच होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं कुम्ब राशी की अपना अधिक्तम समय आप अपने घर के अटके हुए रुके हुए कारियों में वेतित करेंगे इस्थाई संपत्ती भूमी भवन वाहन संबंदी कारिय भी आपके संपन हो जाएंगे घर परिवर्तन की आप योजना बना सकते हैं कोई शुभ और मैंगलिक कारिक्रम भी आपके मन में चलते रहेंगे जिनके विशय में आप कुछ कारिभी संपन करेंगे और संतान संबंदी कोई चिंता आपको परिशान करेगी कोई खुशकबरी ऐसी मिलने वाली है जिसे आपकी चिंताएं लगभख समाप्त हो जाएगी उपाई के रूप में यदि आप काले तिल शंकर भगवान के मंदिर में चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक साथ होगा भागिशाली रंग आपका जामूनी होगा अब हम बात करते हैं मीन राशी की आज आपका अधिक्तम समय पारिवारिक लोगों के साथ व्यतित होगा और घर की सुक्सुविधा संबध्धी कार ये भी आपके पूर्ण हो जाएंगे अधिक समय आप जो है अपने क्रिया कलापों में व्यतित करेंगे रुके हुए अटके हुए काम आपके परिवार के सायोक से संपूर्ण हो जाएंगे भावनात्मक संबंध और अधिक मजबूत होंगे आपकी जो शंकालू या जित की प्रबत्ती है उसको परिवर्तन करना चाहिए थोड़ा सा व्यवहार में लचीला पन रखना बहुत आवश्यक होगा और उपाई के रूप में चट के उपर पक्षियों को दाना डालना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा और आपका भाग गिशाली अंक एक होगा भाग गिशाली रंग आपका औरेंज होगा और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्यकर लीजे आपको और आपके पूरे परिवार को सादर जैसी कृष्ण सादर धन्यवाद